आम आत्मी पार्टी राश्विय संगठन महा सचेव संधी पाठक ने मीडिया से बाच्चीत में कहा कि पार्टी संगठन को पुनर गठन करने की प्रक्रिया चल रही है ताकि परिवार में नए शामिल लोगों को उचित स्थान मिलने के साथ साथ आगामी चुनावों को ध्यान में रखते हुए संगठन को खड़ा किया जाए उन्होंने कहा कि चुनावी शंकनाद हो चुका है प्रदेश में सभी पार्टियों को जनता ने मौका दिया है लेकिन सभी राजनतिक दलों ने उनकी उमीदों पर पानी फेरा है आम आदमी पार्टि विकल्प के तौर पर उभर कर सामने आ रही है उमीद है कि जनता अर्विन केजिवाल को एक मौका जरूर देगी हरियाडा के चार जोन पे आम आदमी पार्टि की मीटिंग रखती गई है ये संगठन की मीटिंग है तो अभी आपने देखा होगा कि संगठन को पुनर गठित करने की प्रक्रिया शुरू की गई है उस पे पुराने संगठन को डिजॉल करके नए संगठन के संरशना की जा और दूसरी अभी जो संगठन बनेगा वो चुनाव को ध्यान में रखकर उस पूरी प्रोसेस को ध्यान में रखकर बनाई जाएगी तो आमादमी पार्टी हर्याणा में जो आने वाली विधांतवा चुनाव है उसमें पूरी ताकत से लड़ेगी इस बार और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस बार हर्याणा अर्विन केजरिवाल जी को एक मौका देगी और आमादमी पार्टी की सरकार हर्याणा में बनी तो क्या वीज़ेपी इस तरह थे हैं हमारी तैयारी तो शुरू ही है हम लोग छोटी पार्टी है और हमारा continuous process रहता है हम संगठन से शुरू क करते हैं संगठन बनाने की प्रक्रिया है और फिर लिश्चित रूप से तैयारी शुरू हो गए शंकनाद हो चुका है मुझे उस पर कुछ नहीं कहना है उत्ता उत्तर वही देंगे मैं यह उत्तर दे सकता हूँ कि आज हर्याडा में जिस तरीके से सभी पार्टियों को जन्ता ने मौका दिया है सब पार्टी को मौका दिये, कोई ये नहीं कह सकता कि हर्याणा की जनता ने उन्हें मौका नहीं दिया, सब को बराबर मौका दिया गया है, सभी ने जनता की उम्मीदों पे आज तक पानी फे रहा है, आज तक कुछ ऐसा करके नहीं दिखाया गया है जो जनता चाहती थी, पर्टी जैसे कि मैंने कहा कि बड़ी हो रही है नए पुराने सब की जरूरत है जब आप सरकार बनाने की प्रक्रिया में लगते हो सरकार बनाने के लिए चुनाव लड़ते हो तो सब लोगों की जरूरत पड़ती है सब का स्वागत करें